हाय फ्रेंड्स, मैं हृदय स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Bhardwaj Electrical पर। आज दोस्तों हम एक बड़ी अपडेट लेकर के आए हैं। यह अपडेट जो है जॉब वैकेंसी से रिलेटेड है, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। पूरी डिटेल के साथ इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। और इसी प्रकार का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आईटीआई से रिलेटेड हर अपडेट दी जाती है। तो आइए फाइनली क्या अपडेट आया है इसके बारे में देख ही लेते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ चुके हैं। यह अपडेट जो है IREL यानी कि इंडियन रेयर अर्थ लिमिटेड से आया अपडेट आया हुआ है। Government of India department of atomic energy के अंतर्गत यह आता है। इसका हेड ब्रांच जो है मुंबई में है। तो ऐसा नहीं सोचिएगा कि यहाँ पर आपका जो जॉब लोकेशन रहने वाली है मुंबई रहने वाली है। इसका अलग अलग कई यूनिट है जो कि आपको महाराष्ट्र में है, केरला में है, उड़ीसा में भी है, मध्य प्रदेश में है। तो जहाँ भी होगा आपका अपडेट उस पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर इस फॉर्म का आपको एडवर्टाइजमेंट संख्या देखने को मिल जाएगा और पोस्ट का नाम जो रहने वाला है यहाँ पर ट्रेड्समैन ट्रेनी के नाम से जाने जाइएगा। ठीक है, रेगुलर बेसिस पर यह अपडेट आया हुआ है। आइए स्क्रॉल करते हुए हम कुछ महत्वपूर्ण और बात देख लेते हैं। यहाँ पर इम्पोर्टेंट डेट दिया गया है नोटिफिकेशन में। इसका फॉर्म जो है तेईस दो दो हज़ार चौबीस से ही स्टार्ट हो गया है और इसका लास्ट डेट है पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस है। ठीक है, इसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आइएगा तो दो नंबर पर आपको देखने को मिल जाएगा डिटेल और पोस्ट के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर अलग अलग यूनिट के लिए क्या पोस्ट रखा गया है और कौन कौन से ट्रेड एलिजिबल है, क्या क्वालिफिकेशन है, इसके बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। तो पहला यहाँ पर उड़ीसा यूनिट के लिए आपको दो ट्रेड्स का अपडेट आया हुआ है, फिटर और इलेक्ट्रीशियन। फिटर के लिए तेरह सीट है और इलेक्ट्रीशियन के लिए बारह सीट है। ठीक है, तो ये उड़ीसा यूनिट है। केरला यूनिट के लिए यहाँ पर पंद्रह फिटर का है, इलेक्ट्रीशियन का यहाँ पर नहीं है। अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट का है, तो यहाँ पर ओनली फिटर का है केरला में। तो अलग अलग है, आपको इसको आप डाउनलोड करके देख पाएंगे, आप जहाँ से भी अप्लाई करना चाहेंगे। ठीक है, अब आइए यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। यहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, तो आपका आईटीआई या एनएससी विथ टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड से, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे, नहीं तो आप नहीं कर पाएंगे इसको अप्लाई। ठीक है, यानी कि एक्सपीरियंस को यहाँ पर मैंडेटरी रखा गया। ठीक है, मैक्सिमम एज आपका पैंतीस साल तक होना चाहिए और आपका पहला साल ट्रेनिंग के दौरान बीस हज़ार रुपये स्टाइपन के रूप में दिए जाएंगे। ट्रेनिंग खत्म हो जाएगा तो बाईस हज़ार प्लस अलाउंस जोड़ करके आपको मिलेगा, तो एक अच्छा खासा सैलरी आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो ये अलग अलग यूनिट का है। यहाँ पर आपको भोपाल है, तमिलनाडु है, सब देख लीजिएगा, आंध्रा प्रदेश का है, विजाग आंध्रा का। ठीक है, तो अलग अलग यूनिट का है, ज़्यादा पोस्ट हालांकि उड़ीसा में ही है। ठीक है, इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे आइएगा तो फिर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई हैं इन्होंने। तो यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे हैं, ट्रेड्समैन ट्रेनिंग के लिए जो है फिटर इलेक्ट्रीशियन के लिए आईटीआई, एनएससी, फिटर या इलेक्ट्रीशियन, ठीक है। Two year experience in the relevant trade discipline in reputed industrial establishment including on the job training, apprenticeship training, इस तरह से, ठीक है। तो जॉब और अप्रेंटिस दोनों को यहाँ पर काउंट किया जाएगा। अगर आप अप्रेंटिसशिप किए हैं तो एक साल एक्सपीरियंस ऐसे हो जाएगा और उसके बाद एक साल का और कहीं का लगा दीजिएगा, दो साल एक्सपीरियंस आपका हो जाएगा। ये फीटर वाले अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन वाले नहीं अप्लाई कर पाएंगे क्योंकि इसमें लाइसेंस का भी यहाँ पर नेसेसरी कर दिया है, ठीक है। तो इसे अपने माध्यम से देख लीजिएगा, अगर सारे क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते होंगे तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन को स्क्रॉल करते हुए आइएगा तो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। जो आपको एज का रिलैक्सेशन मिलता है यहाँ पर भी आपको मिलेगा, ठीक है। इसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आइएगा तो नौवां नंबर पर आपको मोड ऑफ सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा कि या इसका क्या प्रक्रिया रहने वाला है सीबीटी एग्जाम का, ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे हैं, डेढ़ घंटा का आपका एग्ज़ाम होगा, जिसमें पेपर वन और पेपर टू दो भाग इसके एग्ज़ाम के होंगे, ठीक है। जिसमें पेपर वन में पचास ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे और पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसमें English, reasoning, math, GK, GS इस तरह के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए चालीस परसेंट, जबकि एसटी एससी के लिए पैंतीस परसेंट लाना अनिवार्य होगा, ठीक है। तो ये आप अपने माध्यम से देख लीजिएगा। यहाँ पर रिटन टेस्ट सेंटर कहाँ कहाँ दिया गया है, तो आपका सीबीटी एग्ज़ाम होगा उसका यहाँ पर सेंटर दिया हुआ है, आपको चूज़ करना होगा फॉर्म भरते समय। और इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें नहीं बताई हैं इन्होंने। इसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आइएगा तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी के बारे में इन्होंने बताया है कि जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का यहाँ पर पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है। बाकी अदर कैटेगरी को यहाँ पर कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगने वाला है, ठीक है। तो इसे आप अपने माध्यम से देख लीजिएगा, यहाँ पर कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में बताया हुआ है। तो ये नोटिफिकेशन को हम अपने टेलीग्राम पर भी दे दिए हैं। अगर आप Teligram Group को अभी तक ज्वाइन नहीं किए होंगे तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा, सारे पीडीएफ वहीं पर अवेलेबल कराई जाती है। तो ये छोटा सा अपडेट था, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, जय हिंद।